हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं यार यहाँ पेतो कोई भी नहीं दिख रा किस से पोचो इतना गाना जंगल है कोई साइन बूर भी नहीं है यहाँ पे अओ अँद यह आइसाब यह पिपल्या गाओ का रास्ता यह यह न? अरे सुनो ना, वाइसाब, अरफ बड़ाजी बात में है हाई बेबी हाई, पहुच के? बस पहुच से वाला हूँ तो, तेल में तुम अब तक नहीं पहुचे इतने लेट कैसे हो गए? अच्छी क्या है, यह जगा शेहर से काफी दूर है और यहाँ ज़ादा लोग भी नहीं दिखरे है मुझे अल्राइट, तेल में, अर्यू मिस्सिंग में? अफ चॉर्स, पहुच्छे वाली क्या बात है? अच्छा, तुम एक काम करो, जल्दी जल्दी इसारी फॉर्मालिटीज कातम कर लो, अपनी सारी काफी कारवाई इन आल दा उसके बाद, मेब नेक्स बाइट से आगें जोइन आप जोई आप जोइन इंडिया, वट्से? ग्रेट, तास गुद निवस! अच्छा, बेपी, मुझे लगा रहे कि मैं पहुच गया हूँ, वो मकान दिख रहा है मुझे अरे ये गेट क्यू बंद है? जीब? राय रंजीत के मकान में जा रहे हो? हाँ? मच्छा! मच्छा! वो तेरी सिंदगी की सबसे बड़ी गलती होगी! मच्छा, मच्छा! मच्छा! अच्चा! लेकिन आप कौन है? मैं तुम्हारी मौत तुम्हारी मौत ए बुढ़िया, चर चर रजाब मजजाब, मजजाबरना तु भी मरेगा तु भी मरेगा मजजाबरना तु भी मरेगा तु भी मरेगा लुस्त साथ, आप राज साथ है? हाँ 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 अहा, आई, आई, आई... हलो राज? राज, अई एक कोई था? हाँ, अरे, बंदरा में ठीकूं, कोई नहीं था? और मैं मैं पहुंच गयो, ठीक है, बंगले पे, मैं कॉल करता थो तुम्हे, ओके? ओके, यू टेक केर हाँ, I'll speak to you soon, bye. बाई, बाई. हाई यसा ब्ज़िस आकरने है साफ, साफर में कोई तकलीफ तो नहीं हुई? नहीं, फेकर वो वो औरत कौन थी? बुडिया औरत जो आपसे बात कर रही थी ना, लाली नाम है उसका, थोड़ी अजीब सी है, आपको उसकी बातोंगा बुरा तो नहीं लगा? नहीं, बुरा नहीं लगा मुझे, पर मुझे एक पाद समझ में नहीं आई कि उस औरत ने मुझे यहाँ आने से मना क्यों किया? जाने दीजे ना साफ, उसकी बातोंगा, थोड़ी सी हिल्य हुई है, कुछ भी वक्ती रहती है, आप आई, अंदर आई. यह यहाँ भी तो मुझे बीच रास्ते में मिला था. आप, उसका नाम कमल है, यहाँ का माली है. हमने सोचा अब आप यहाँ पर रहने वाले हैं, तो क्यों ना बगीचे के जो रंग बरंगे फूल हैं, फिर से खेल उठाएं. अच्छो. आइए सब. साचा, एक बात बताईए. जी. यहाँ कितने साथ से काम कर रहे हैं? बस साब यह समझ लीजे कि मैंने बच्वन में चलना यही से सीखा था. और आप इस घर से तब ही जाओंगा जब मेरी अड़की उटेगी. साब, अब यह घर आपका है. कहीं आप मुझे नौकरी से निकालते हुआ हैं? नहीं, नहीं, नहीं. चाचा, ऐसे एक ऐसे बात कर रहे हैं. ऐसे कोई बात नहीं. बिल्कुल बेफिकर रहे हैं. और विसमें इतने बड़े घर कि देख रहे हैं, आपके सिवा और कौन कर सकता है? यहाँ? वाकई में आप बहुत नेक इंसान है. आए. साहब, यह है आपका रून. वाश्रूम उदर है. आप फ्रेश हो जाएगे. तब तक मैं आपके लिए खाने पिने का बंदो उबस्त करता हूं. ठीक है. ठीक है, साहब. चला जा. चला जा. चला जा. चला जा. वरना तू भी मरेगा. कौन? मैंने कहा ना, चला जा. कौन जा. कौने. जैसे बाकी लोग मरे हैं, वैसे तू भी मरेगा कि अज़ करो कि अज़ करे कि अज़ी करे कि अज़ी खरे कि अज़ी तूमा की? कि अज़ तर है हूज हरा हुग हर्षा हुग हर्षा हर्षा ऑज़ ह है आप तर हुग हर्ष्टंग है अ अ पसंट शुल शुल stitches ugh है आप तर का हुग हर्षा हुग गहाँ! गहाँ! शहाँ! अजग अवाँ! बश्गं, कैना ने में भी तरहाँ? खर्शार, होजाएग जहरी. मैं कोऊँ भी तरहाँ? मुझे क्या गाम है, मैं सिर्मॉने बताऊगी! गें, can you just make me speak to him right now? प्लीस! एक एक मेरोल जरिया सर! हाँ सर, पोन कॉले सर कोई लेडी है, बहुत रो रही है कहरी है, सिवाप से बात करीगी हलो हलो हलो, हैसी भी प्रदियूमन हाँ, मैं इसी भी प्रदियूमन बूल ला हूँ सर हाँ, कही है सामे बातना अपोंडरीयो, मेरिका Shin को एचा तो बताईये, मैं क्या कर सकता हूँ आपके लिए तिस सेर्टे के मुझे लगता है कि उनकी बहुत बढ़ पक्यों के कानने से लहीं इंद पाक इंद उनका मॉडर हुआ है, इस बें किल यह सिर्ट पर इसे क्यों लगता है आपको कि उनका खून वा है? Sir, वो जब प्रॉपेटी खरीदे के बाद काजी कारवाई के लिए जारे थे तो तब? तब क्या हुआ? Sir, मैंने साफ साफ सुरा था राज को कोई औरत धंकार ही थी कौन? कौन थी और अउरत? No, sir, I have no clue ज़र एक बात बताएए क्या आपके राज की यहाँ, इंडिया में किसी के साथ कोई दुष्वाणी थी? कोई जग्डा अग्डा हुआ था? नई, sir.. राज की किसी के साथ कोई अनिमेटी कोई दुष्वणी नही ती राज का इंडिया कीजानता ही नहीं था तो य데 कौन कर सकता ही है? कौन जान भेसकता है राग्ती? कि अपो किसी बश्चक है? नहीं सर कोई श्चक नहीं है सर राज भी नेक काम करने जा रहे थे कैसा काम? यह वाटने तो स्टार नॉफनेज सिर्फे का नाथ हो उस्रूम कोलना जाते थे वो वाकरी नेक काम है लेकिन किस से खरीदने वाले के मकान वो? सर्ब मकान थो अर्डेडी खरीड चुके थे गवर्मेंन से लिलामी के बाद वो सर्फ इलिया कागजी कारवाई के लिए के लिए देखिए एक काम कीजे सारे के सारे डिटेल्स मुझे भीज दीजे मैं आपकी पूरी की पूरी मदद करूगा, ठीक है? सर्ब मने सी आईटी के बादे में बहुत सुना है सर्बुचे में जस्टस दिलेगी ना बंदना जी मैं आपसे वादा करता हूं आपको पूरा का पूरा इंसाफ दिलाएंगे हम और जिसने भी आपके राज के साथ बुरा किया है उसे हम सजा दिलवाएंगे बंदना इसका मंगेतर राज अमेरे का से इंडिया आता है मकान खरीदने अनाताश्रंद चराने पर राज की मौत होती है मदुमक्खी के काटने से इंक्रेस्टिंग सर यह वही बंगला है जो राज ने सरकार से निलामी में खरीदा था अच्छी खासी प्रापरेटी लग रही है आप देखबाल करते हो जगे की जी हाँ, कहिए तेहेंगे आप हम सिफ सुनेंगे क्या मतलब C.I.D. C.I.D. क्या बात होगी सर राज राकेश नाम के एक आदमी का कुन हुआ है आप बहुत बुरो असार उनके साथ क्या मतलब क्या क्या मतलब तब तक इस मकान के अक्चकर लगा लेता हूँ क्या मतलब राज साब को मारा फिर वह खुद मर गए जा काफ ने रायरंजीत के मकान से लोट रहे हो आप कौन है क्यूं गए थे वहां अपनी मौत को दावत देने गए थे सर लगता ही ये लाली है है आप लाली हो ना हाँ तुम्हें किसने बताया तुम्हें तुम्हें रायरंजीत के जासु सुने यहां बेजाए हाँ, उन्हों नहीं भेजाए ना यहां पे कौन? कौन रायरंजीत? साब था वो साब उसने मेरे तादी को तोखा दिया उन्हें अपने ही घर से दख के बार के निकाल दिया जाला इसे बार को जड़िए मुझेन भेजाए मुझे एरे घर से बन निकाल मुझे मुझे मैरे घर से मजी शराम आनी चेये तुमें, रंजीत तुम अपनी खुद की भाभी को घर से बार निखल ले ओ कम से कम अपने भाईय का तो लिएस किया होता अरे उनका क्या लिहास करना? उन्हेंने खुद ही तो अंगूथा लगा कर ये घर मेरे नाम किया है तुने उन्हें शराप पिला कर दोके से अंगूथा लगवाय था अब क्यों किया? कैसे किया? इस गहराई में जाने से क्या फाइदा? समझदे वाली बात तो ये है कि ये मकान अब मेरा है और तू कर अच पर आगई है चलो निकलो इस जासे अच तेरे हिस्से में ना सिर्फ घर नहीं आया है एक मकान आया है एक ऐसा मकान जिसके हर कोने में मेरी बद्वाई गुझेगी मैं तुझे श्राब देती हूँ सिर्फ तू ही नहीं इस गर का जो भी मकान मालिक बनेगा वो जिन्ना नहीं बचेगा बहुत का खेल होगा यहाँ बहुत का खेल अब तर कितने लोग मरें? वो साब लोग मर गए जिन्नोंने वो मकान खरीदना चाहा तुम लोग वो घरमत खरीदना तुम बले लोग लग रहे हो वरना तुम्हारी बीबी भी दवा हो जाएगी माजी यह यह कुछ पैसे हैं काम आएंगे सर लगता नहीं है इसका राज की मौत में कोई हाथ है यह तो खुद बिचारी सदमे और विश्वास में लग रही है हो सकता है राज की मौत कोई महड़री ना हो कोई हाथसा हो हरी जे कमरा खुला कैसे है यह तो बं था एक मन रुको शायद राजने खुला हो यह तो चत्ता है यहांपे इसरा? जी सार यह है मदुमकी का चत्ता अले मैं पेली बाद देखरो साथ यह राज यह इस इस्टोरूम में क्या करने आये था? साब शायद बविली देखे अच्छा और उस वक तुम काना लेने गए थे जी साब वो कौन है? वो कमरा साब यहां कमाली कमरा जब राज साब की मौत हुई थी तो यह था यहां पर? जी हां था कमरा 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 यहां कमरा तो राज की मंगे तरवंदना कहती है कि राज का खून हुआ है अंडेट परसन इस छटे को बाहर सिला कर यहां पर लगाए गया मदुमा की के छटे को किसी और जगे सिला के किसी और जगे लगाया सकता है इकना असान है इकना मुश्किल भी नहीं है स्टेट के व्यापार के लिए अक्सर अथा किया जाता है अब बता सकते हैं तिक्ते दिन पहले शटे को लगाया गया ज्यादा दिन में लग बग जो तीन दिन सर अकर मान भी ले कि कुनी ने ये चटा यहां पर इसलिए लगा था यह वो राज को मार सके लेकिन उसे कैसे पदा था कि ये मदु मक्हीया राज़ पर हमला करेंगे किसी और पर नहीं मदु मक्हीयां बिना वज़े किसी पह भी डंक नहीं मात क्योंकि डंक मानने के बाद उनकी खुझकी भी महुत हो जाती है तो ऐसी क्या चीज है जो उन्हें उत्यजित करती है अटाइक करने के लिए देखे जब उन्हें लगता है कि हामने वाले इंसान से उन्हें कुछ खत्रा अच्छा केदार साब ऐसा हो सकता है क्या कि मदू मक्यों को ट्रेंड किया जा सके जो किसी एक आदमी पर हमला करें कैसी बाते करते हैं अभी जी साथ ये मदू मक्यां शाप शूटर नहीं कि कोई भी इन्हें कह दे कि फलाँ फलाँ को डंक मार कर आज़ा शाप ने अभी भी कहा कि ये मदू मक्य किसी को काटने के बाद ये खुद में मर जाती है तो ऐसी क्या मजबूरी है कि वो किसी वो काटती है जर डीटल में समझाएंगे मदू मक्यां जब भी किसी को डंग मारती है तो फिरुमोन नाम का एक गंद छोड़ती जिससे कि बाकी मदू मक्यां सचेत होकर सब मिलकर उस पर हमला कर देती है इसलिए मैंने पहले भी कहा था मदू मक्यां बिना वज़य किसी पर भी हमला नहीं करती है गरूर राज ने मदू मक्यां के छट्टे के साथ कुछ चेरगानी की होगी सर खुनी को कैसे पता था कि राज इस छट्टे के साथ छेड़कानी करेगा काहिए मौत वाके हाथसा तो नहीं? नहीं परवी राज के आने के ठीक दो दिन पहले इस छट्टे को यहाँ पर लगाना जो पही सायोग तो नहीं हो सकता सर राज की मौत के बाद यह घर बंदना के लाम जायेका काहिं सब के पेशे बंदना तो नहीं? काहिए बंदना इंडिया का भारी है? वाट नॉंसेंस अब कुर इवन थिंग लाइक आप एसे कैसे सोच सकते के राज की बहुत के पीछे बेरा हाथ हो सबता और फर्स कीजी की राज की बहुत के पीछे बेरा हाथ था तो मैं आप लोगों को फोन क्यू कर थी? फुलिस तो अल्रड़ी केस क्लोज कर चुकी थी ना? देगी हम सिफ पूछ रहे हैं वैसे राज जी के बाद ये मकान किसके नाम पे वाए है? I don't know राज ने गवर्मेंट से मतान खरीदा था तो शायद गवर्मेंट को वापस में दिया मुझे अभी तक कोई नोटिस निना है अल्रड़ में राज का किसी के साथ पर जगडा हुआ था? I have already told you that राज एक नेग दिल इंसान थे और उनका किसी से दुश्मनी होना was impossible अगर मुझे पता हो तक राज की नेग दिली उनकी जान ने लेगी तो मैं उन्हें कभी इंडिया आ नहीं नहीं थे यह अनात अश्रम खोलने का खयाल राज जी के दिमाग में कैसे आए? राज खुद अनात थे इसलिए वो दूसरे अनात बच्चों की फीलिंग समझते थे वो अनात बच्चों को घर जैसा माहॉल देना चाहते थे और जैसी उन्हें पता चला कि रोहमेंट यह मकाम धिलाम कर रही है तो राज ने सबसे उची बोली लगाकर यह मकान खरी थे तो कहीं इस राज के मौत का कारण यह घर तो नहीं है हो सकता है कोई और भी इस घर को खरीदना चाहता था राज बीच में आगया यह उसले वाट इतना नीच कैसे हो सकता है इस दुनिया से इंसानियत उट गई है क्या इंसानियत है बंधना जी इंसानियत है लेकिन कुछ लोग हैं जो इंसानियत में जहर गोलने पे तुले हुए कर बता करते कि सिसको जिजस्पित इस प्रापर्टी में देखे सर मैं आप लोग को नहीं बता सकता हूं कि राज जी के अलावा किन-किन लोग इंसने इलामी में हिस्सा लिया था हम भी तो मारे द इंसका क्या कर रहा है पर भू सब 네 है डेकिन क्या है कि अगर सरकारी नोटिस मिल जाए तो मैं यह आपको इन्फोर्मेशन जिस सकता हूं उसके विना नहीं दिखा सकता से तो नोटिस मिल गए अब कुछ है हैं? देखे, अगर काम काइदे से होता है तो अच्छा लगता है अहां, ठीक है यह लेजे यह लेजे कुछ मिलाकर सर बारा लोग थे जो इस बंगलो को खरीदना चाहते थे सर इस बंगलो के पास एक सरकार एक हाईवे बना रही है इसलिए सब लोग बढ़ चड़कर बोली लगा रहे हैं और हर कोई इस बंगलो को खरीदना चाहता है अच्छा यह राज जी के मौत के बाद अब यह मकान किसको मिलेगा देखे राज जी ने कागजी कारेवाई पूरी नहीं के थी इसलिए निलामी अब दुबारा से होगी और जो भी जेता होगा उसको यह बंगलो मिल जाएगा I see और यह नहीं निलामी कब होगी देखे सर अभी उसकी डेट तो तया नहीं है सर लेकिन आपको एक बात और बताना चाहूंगा सर कि राज जी से जितने भी बिल्डर्स थे वो काफी बढ़के वह थे, काफी नराज थे क्योंकि उन्हें सबसे साधा बुली लगाई थे नहीं, सर एक्षवि उन्होंने टेड्लाइन के बाद बीट समिट किती सर इससी वज़े से लोग नाराज से उनसे ऌने कि अगर डेड्लाइन के बाद उन्होंने बिट किया था तो तो सरकार ने एक्सेप्ट कैसे कर लिया? सर एक्षिवी वहाँ पर वो अनाथ हर्ष्रम खोलना चाते थे और सर अमेरिका से जो इंडिया का वक्त का फरक है सर वो साड़े नौ घंटे का है इसलिए सरकार ने वो एक्सेप्ट कर ली थी देखिए अब गर तो उसी को मिलेगा जिसकी किस्मत में होगा सर इसमत में नहीं भी होगा तो उसने अपनी किस्मत के लेखा हैं बदलने के लिए कोशिश तो की होगी और जरूर इस लिस्ट में से ही कोई होगा अलली जी अब तो ये दुबारा निलामी होगी तो जिन लोगो यह सर वो तो आप किसी भी केमत पर नहीं देख सकते है अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अरे-अर अब टूरेंट लेना पड़ता है ना यहों क्रिकेटरों म्यूजीशनों कोई भी हो इना यहां भी टायम आगया अभी डिटार्मेंट ले रहूं अब गाहा ने तो यह क्या यह देख लो देख लो यहा क्या तू कर रहा है सारों के समझ में नहीं आ रहा है यह एर टिकेट नहीं, नहीं नहीं कैंसल नहीं होगा अब एक रिफंड मिल जाएगा, पैसे वापस बिल जाएगे, कल की टिकेट रे, दोन्ट वरी मुझे रिफंड नहीं चाहिए, मैं जाराग वापस तू ऐसे कैसे जाएगा? क्या हुआ क्या हुआ यह तो हाथसा नहीं है, खून है, मदु मक्यों को तो वो आतियार की तोर पर इस्तेमाल करना है, यार सालों के सब, वो किसे? देखो मदु मक्या कब आती है, इंसान के पास, जब उन्हें फेरोमॉन की गंद आती है, तब ही ना आ यार, फिरोमॉन तो आर्टिफिशली भी बनाया जा सकता है, लेबोरेटरी में फैट्री में, मतलब किसी नहीं यह आर्टिफिशल फिरोमॉन बनाया, और किसी भी तरह से राज के शरीफ पर लगा दिया, बस अदू मक्या आगी और उस पर अटैक कर दिया, सालों के, यह फिरोमॉन वहां पर आया के से और किसने इस्तमाल किया यह फिरोमॉन राज पर, यस बस, यह रहा सब, राज का सारा सामान इस सूपकेस में, ठीक है, पर एसी भी साब बता रहे थे, आप रेटायर होने माले हो, कब है आपका लास्ट वर्किंग डे, आपके लास्ट वर यह यह एक काम करो, मैं बाहर जाता हूँ, और तुम जो है ना, एक एक करके सामान मुझे बाहर पकड़ाओ, तो पता करते हैं कि कौन से सामान में फिरोमेन है, ठीक है? यह सार, यह पकड़ेगा अज़र, रख लिजे थोड़ी देर के लिए, देखेगा ना पार? देखेग है है, है है तो मेंदर मक्य हैं, यह ठीक है रहाता है, बढ़ जिए फूर्वी यह है, यह दाया, अरे दिख रहा है सामा, कपर। ऐसलिए छेजिशे, समाल, कपर। अरे झाल के सामान मुझे, गरिद भूरीजशे, खिज़ए, ते टीक है, यह सितना प्रोण Sel्शिश छिशि में परो में जो ताव सिता अटे कर ती अजी आप अजी एक अप अरकातुई अरकातूई देखो यह को अटाइकिंग मूगन आये यह मदू मक्यें देखो व्राज की परफीम ने फिरोमिन मेलाया। अरी नियुक्त काथा। सर अब निकलो यह से। पानी में जाओ पानी में। सामने उस तर असर। असर। अब उतर कुई आया। सर॥ निकलो यह से। आप ठेको सार आप रेपका आप ये ये मदु मक्किया आपको रेटार नी ओने देंगी सार आपको निकालो मुझे आइए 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 आईए आईए है आईए हेलो जी नमस्ते कैसे आप आप जी माज संदुमल पंडुमल कंकेश बास अर बहुत लबाना हुआ पाताय किया काम था अपको जी वो निलामी के लिए था आप युँ पुराना वाला बंगलो हाईवे के पास वो खरीद ला है मैं जै ऐसे नही मैं पैसे लगाई गणा, मैं मैं पैसे लगाई गा देखे, अब टाइम नहीं बचा है सिरफ फंदरा मिनट बचे है अपडेट होगा है अटी क्या बात कर रहे सर फंदरा मिट में क्या क्या हो जाते है ने देखे न मैं तो ये बिट का लिफाबा भी लाया हूँ ये देखे हम् राकेश ते जार रिजिस्टर लिगे रहा साब को दो, एंटी कीजिए साब हाँ, यहाँ पर एंटी कर देजिए अच्छा है यहाँ साइन कर देजिए लास को गुड़ लाइड़ अच्छा वेरी गुड़ यह तो अच्छा हो गया सर वो बंगले का चाभी मजाग कर रहे है चाभी यह से तो नह मिलता है अर भी बोली लगे की निलामी हो गी उसके बाद जीते उसको मिलेगा भई पता नहीं कहां कहां से चले आते हैं कमाल है क्या भाई साब काम हुआ सर यह देखिये चंदुमल फंडुमल कंकेश्वास का कमाल गुड़ जब पंकज बारह में से दो लोग है जिनोंने दुबारह बोली लगाई है विस मकान को खरीदने के लिए रोशन मतलब होनी इनी दों में से कोई हो सकता है और वो जो कोई भी है इस बार भी इस मकान को हत्याने के लिए किसी भी हद तक जा सकता हो दोस्तों अब ये वक्त आ गया है के बता दिया जाए के निरामी का विजयता आखिर है कौन और मुझे बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि निरामी के जो विजयता है मिस्टर रोशन रोशन जी आपको पहुत बहुत बढ़ाई हो एक बढ़े ठाई की बढ़ाई हो सबसे जादा बेट बहने लगाई थी ये कैसे चीत कहे सबसे जादा बेट मिस्टर रोशन ने लगाई थी इसलिए रोशन को मकान दे दिया गया है ऐसा हो ही नहीं सकता आप मैंने बहुत उची बोली लगाई थी बेट मुझे मिलनी चाहिए थी मैंने तीनों लिफाफे चेक की है और चेक करने के बाद मिस्टर रोशन की किमा सबसे जादा थी इसलिए मिस्टर रोशन को मकान दे दिया गया है प्लीज कमान यार अब हार गया हो तो बच्चों की तड़ा रोव मत बिजनस है हूच नीच होती रहती है बिजनस में बहिमानी नीच होती है भी यह जाएक inRe आप पहल लिफाथी तिखाय को घथstanding तने किस्तले कि बिट खरी है जुह तिखायक त्छिएं सबस्क्राइब इन ही झा शक्रियों के मिभी चीटिंग ना भी निए खिलाब है पी मेंने साथ करण के गड़कार गिए लेलिद जी, आप तो बड़े कायदे गानून की बाते किया करते थे, और फोन भी नहीं उठा रहे हैं यह तो बहुत गलत बात है, आप बीरो चलिया हमारे साथ आप कहा कि सगर है रोशन जी, आप हमें मिठाई नहीं खिलाएंगे, नहीं प्रॉपर्टिल ही आपने, आइए आप ही आइए, आइए आइए सर रोशन जी बिलकुल ठीक बोल रहे हैं सर, सर रोशन जी का इससे कुछ लेना देना नहीं है, जो भी फ्रॉड हुए है सर मैंने किया है यह रोशन का चुर्म अपने सिर पर क्यो ले रहा हो, अच्छा खासा पैसा दिया है क्या रोशन ने तुम्हें रिक्वात याद रखलो, यह पैसा कर्च करने को नहीं मिलेगा क्योंकि तुरंस भाती होगी तुम्हें 장, प्रॉड यतनी से वहमानी के लिए भांसी क्या देंगे थिए नही नही नहीं, बहमानी के लिए नहीं खून के लिए, खून के लिए भांसी होगी किसका खून सर राज राकिष का खून जिसने पिछली नीलामी में वह घर वो प्रॉपर्टी खरी दी सर लेकिन मैंने किसी को नहीं मा रहा है सर किसी को पता है इस रॉषन ने मा रहा है तो इसकी पोल खोल दो वनना इसके पाप कमड़का तुम्हारे से पूट जाएगा सर ये क्या कहने है सर आप मैं भला राज को क्यों मारूँगा सर इस प्रोपर्टी के लिए और किस लिए क्या कह रहे हैं आप सर यह पर्फुम छड़क दूँ हाँ बाहर मदमख्यों का छथा है जा बोता है सर पर्फुम आपकी मर्दी सर लेकिन हमारे स्केस से पत्तियों का क्या लेना देना सर मुझे वाक़ी पता नहीं इस पर्फुम का कोई स्केस से संब्ढ़ है सर जी हम सच कह रहे हैं सर राज जी की मौत से हमारा कोई संब्ढ़ नहीं है सर ललिक बिल्कु ठीक कह रहा सिर अगरी खून रोशन में नहीं किया तो फिर बच्चता है वो वही एक इन कागा से साबित होता है कि तुम राय रंजीत के पोते हो तुमारे पास तो बहुत बड़ी बज़े थी इस मकान को वापत पाने के लिए क्यों ठीके राय रंजीत का पोता होने से ये थावित नहीं होता कि ये खुन मैंने किया है हेमन जी कुनी कभी कभी अपने जुर्म के सबूत अपने साथ लेकर चलता है जैसे तुम समझाने कि मैं समझाता हूAN को ये रह सबूत कमाले शालूँ के सब सेवती शुट पहनने के बावजुद भी आप दोनों को मदूमक्यों ने काटा चवठी कभी येशेफ की सेवरी शूट पहने के बाद भी MADHU MAKHY nightmare मैं दंकमार सांती है और फिर मदुमा की के छट्टे को इधर से उधर ले जाने में तो और भी ज्यादा अटेक हो सकता है, नहीं? छीज दिखिया, वो दरसल बॉत हो गया, मद तुम्हारी बेगुनाई का और भी कोई सब हो चाहिए? छीज नहीं मैंने यह सब किया था जब राज बंगले में गुसा तब मैं वही था और पॉका देखकर मैं बंगले में गुस गया था मैंने परफ्यूम की बॉटल के अंदर फेरेमॉन मिला दिया उसके बाद राज को आवाज से डिस्टेक किया मदमख्की शृत्ते सके लेकर गया उसके भाद का काम अटमख्कियोंने कर दिया था लोजह नियरा पॉष्टैनी मकान वापस चाहिए था वारे वाज अपने पुष्टेनी मकान के लिए तुमने एक नेक इन्सान का खून कर दिया गानून तुम्हे कभी मात नहीं करेगा तुम्हे कम से कम हाजीवन कारावास की सजा होगी ले जो इसे वंकाची पूंके इस खतम तुम रिटायर हो सकता है तुम रे मुझे रिठार होना इनी? तुम तो बोल रहाता रिठार होई? आ Mahar कि बाती? भगवान उनने बहुतव हैं नहीं चुटने वाला है इसी का किसे नए मुझे तुम्हारे बिना चेहन नहीं, और तुमे मेरे बिना चेहन की यए लिचे सरकार ने बंगलो अब राज से आपके नाम करने का निर्णे लिया है उमीद है कि अब आप मिस्टर राज के अनात आश्रम खोलने का सपना पूरा कर पाएंगे राज के जाने के बाद बेरी लाइफ का यही मकसद रह गया है उसका आखरी सपना पूरा करना और थैंक यू थैंक यू थैंक यू सो माच राज को जेस्टिस दे लाने के लिए हमने जो कुछ भी किया वो तो हमारा फर्स था आपको और कोई मदद की जुरत हो तो हमें ज़रूर याद करियेगा कभी-कभी आते रहेगा उन बच्चों को भी आपसे इंस्पिरेशन मिलेगी यह भी कोई पूछने की बात है हो सकता उन बच्चों में हमें कोई हमारा नया CID officer मिल जाए झाल झाल झाल